से मैं स्वागत करता हूं आपका uniqueonlineguru चैनल में। जैसा कि मित्रों आप लोग देख रहे हैं कि हम लोग पाइथन की रेगुलर लाइव क्लास डेली चल रही है, तो उसी बेसिस पे बच्चों की मांग थी कि सर कुछ Practical वीडियोस हमें दीजिए, क्योंकि हमें समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे हम लोग ओपन करेंगे, कैसे क्लोज करेंगे, कैसे प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करेंगे। तो ये सारी डिटेल्स मैं ले करके आया हूँ आज आप लोगों के लिए, और मैं पूरी डिटेल्ड में बात करने वाला हूँ। एक छोटी सी छोटी छोटी बातों से लेकर के एक बड़ी बात हम लोग करेंगे। आप लोगों को बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं आप लोगों के साथ हूँ, ठीक है। और आप लोगों का जो सहयोग करने वाला है वो uniqueonlineguru चैनल है, आप लोगों के साथ बिल्कुल बरकरार बना है और हमेशा बना भी रहेगा, ठीक है। तो सबसे पहले कौन सा प्रोग्राम हम लोग करते हैं पाइथन में, कौन सा प्रोग्राम हमें करना चाहिए, कैसे एग्जीक्यूट करना चाहिए, कैसे हम लोगों को सीखना चाहिए, ये सारी डिटेल्स मैं आप लोगों को इसी, इसी वीडियो में बनाऊंगा। बस इस वीडियो को आप लोग आखिर तक देखते रहिएगा। मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं uniqueonlineguru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। तो दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं किसकी, पाइथन के फर्स्ट प्रोग्राम की। पाइथन में कैसे हम लोग फर्स्ट प्रोग्राम कराते हैं। देखिए हम लोग अगर मान लीजिए पाइथन का शॉर्टकट की कहीं रखे, शॉर्टकट कहीं रखे हुए हैं, दैट इज डजेंट मैटर, हम लोग वहां से डायरेक्टली खोल सकते हैं। लेकिन अगर हम लोग शॉर्टकट नहीं रखें तो हम लोग जाएंगे होम बटन पे और यहाँ पे सर्च करेंगे क्या, आई डी एल ई। क्या सर्च करेंगे, आई डी एल ए सर्च करेंगे। जब हम लोग आई डी एल ए सर्च करेंगे और यहाँ पे ओपन करेंगे तो हमारे सामने एक सेल खुल जाएगा। क्या खुल जाएगा भाई, सेल खुल जाएगा। और डायरेक्टली आप एक बार जान लीजिए, सेल में सेव करने की ज़रूरत नहीं होती है जब तक हमें न्यू पेज नहीं लेंगे। देखिए इसमें भी हम अपने प्रोग्राम को आसानी से रन करा सकते हैं। कैसे रन करा सकते हैं ये आप लोग इसमें देख लीजिए, फिर मैं आप लोगों को बताऊंगा एक्चुअली में एग्जीक्यूट कहाँ से कराते हैं प्रोग्राम को, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए मैं कैसे रन करा रहा हूँ। आप लोगों को थोड़ा सा मैं इसको जूम कर देता हूँ तो अब आपको दिखेगा। मैंने यहाँ पे लिखा प्रिंट, फिर मैंने क्या लिखा, मैंने यहाँ पे प्रिंट लिखा, फिर लिखा Hello World. मैंने यहाँ पे Hello World लिखा। यहाँ पे आप लोगों को पता है कि इस कोट्स देना बहुत ज़रूरी है और कोट्स चाहे सिंगल हो चाहे डबल हो कोई मैटर नहीं करता है। और जैसे ही हम लोग देखिए इंटर किए, यहाँ पे Hello World दे दिया। मतलब यहाँ पे ना तो हमें सेव करने की ज़रूरत पड़ी, ना तो इसे एग्जीक्यूट करने की जरूरत पड़ी, डायरेक्टली हमें आंसर दे दिया दोस्तों। लेकिन यहाँ पे तो हम लोग देख सकते हैं डायरेक्टली, लेकिन मैं बात करूँ अगर अपने प्रोग्राम की, तो एक्चुअली प्रोग्राम हम लोग बनाते कहाँ हैं, तो हम लोगों को या तो हम लोग जा कर के यहाँ फाइल से न्यू, न्यू फाइल ले लें, या तो हम कंट्रोल एन का प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों हम लोग यहाँ से ले लेते हैं न्यू फाइल को, ठीक है।
हमने यहाँ से ले लिया न्यू फाइल और इसको आप लोग पहले से एक बार सेव कर लीजिए, कहीं पे भी अपनी फाइल इसको आप लोग सेव ज़रूर कर लेंगे। और टेस्ट के नाम से मैं सेव कर लेता हूँ इसको कि हमें पता चले कि हम टेस्ट के नाम से ही इसको सेव कर रहे हैं, ठीक है। तो हमने क्या किया, यहाँ से टेक्स्ट के नाम से सेव कर लिया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना होगा, यहाँ पे इसका थोड़ा अलग तरीका है, ध्यान दीजिएगा आप लोग। यहाँ पे भी अगर हमें फर्स्ट प्रोग्राम को यूज़ करना है तो हम लोग लिखेंगे प्रिंट, प्रिंट, प्रिंट लिखेंगे, फिर हम लोग डबल कोट्स देंगे या फिर सिंगल कोट्स देंगे, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। फिर हम लोग लिखेंगे Hello World, Hello World लिखेंगे और फिर हम लोग क्या करेंगे, इसको सेव करेंगे। और या तो हम चाहें तो यहाँ से रन में जा कर के F5 से डाट रन कस्टमाइज शिफ्ट 5 से कर सकते हैं। तो यहाँ से हम लोग जैसे ही प्रिंट करेंगे, देखिए हमारे पास क्या दे रहा है, ये कमांड लाइन आर्गूमेंट से दे रहा है। तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, रन करेंगे और जैसे ही हम रन करेंगे देखिए हमारे पास एक Hello World का आउटपुट आ गया, सबके सामने दिख रहा है ना। लेकिन हम लोग बात करें इसमें अगर थोड़ा सा हम लोग चेंजेस भी कर सकते हैं। देखिए पाइथन का एक रूल होता है, आप लोगों को पता है, जैसे कि सी लैंग्वेज और जावा वगैरह जो पढ़े होंगे उनके लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, क्योंकि आप लोगों को पता है कि लास्ट में सेमी कॉलम ये लगाने की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन इसमें ये लगाने की ज़रूरत नहीं। मैं बार बार आप लोगों से बता रहा हूँ कि सेमी कॉलम लगाने की ज़रूरत इसमें नहीं है, आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे लिख दिया हमने Hello World, फिर हमने लिख दिया हेलो, हमने यहाँ पे लिखा हेलो, फिर लिखा क्या, ratnakar, हेलो ratnakar लिख दिया, ठीक है। आ, फिर हमने क्या लिखा, एक हमने और लिख दिया भाई, चलो स्टेप की प्रिंट। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, प्रिंट, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे प्रिंट और लिख देते हैं हेलो पाइथन। क्या लिखेंगे हम लोग, हेलो पाइथन लिखेंगे, ठीक। तो हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं हेलो पाइथन, हेलो पाइथन लिख दिया हमने। चलो एक और हम दे देते हैं, इसमें हम लोग लिख देते हैं कुछ भी। देखिए यहाँ पे आप लोग कुछ भी लिख सकते हो, कोई ऐसा रूल नहीं है कि हेलो प्रिंट ही लिखना, हेलो पाइथन ही लिखना है, ये ऐसा कोई रूल नहीं है पाइथन में, ठीक है। यहाँ पे आप लोग लिख दो हेलो uniqueonlineguru। तो ये आप uniqueonlineguru आप डैश दे करके क्या लिख सकते हो, आप डैश दे करके लिख लो यूट्यूब चैनल, ठीक है, चैनल लिख लो, ठीक है। अब इसके बाद जैसे ही हम लोग इसको सेव करते हैं, हम लोग चाहेंगे देखो डायरेक्टली बिना सेव किए जैसे ही यहाँ पर रन कराएंगे, हम लोग रन कराएंगे तो ये सेव ऑप्शन मांगेगा और रन करेगा। देखिए हमारे पास hello world, Ratnakar, hello Python, hello unique online guru, YouTube channel, ये सारे आउटपुट दे दिए ना। तो देखिए इस ये तरीका होता है हमारा रन कराने का दोस्तों, ठीक है। ये बात आप लोगों को क्लियर हो गई होगी कि ये हमारा एक बहुत ही अच्छा तरीका है जिससे हम क्या कर सकते हैं, पाइथन को रन करा सकते हैं, हम लोग देख सकते हैं, समझ सकते हैं आसानी से, कोई प्रॉब्लम हमें नहीं है। तो हम आशा करते हैं कि ये Hello World वाला प्रोग्राम आप लोगों को समझ में आ गया होगा। दूसरी बात देखिए, आप लोग जैसे ही मान लीजिए यहाँ पे सेव कर दिए हैं, तो यहाँ पे आप लोगों ने सेव कर दिया और फिर हम लोग जाएंगे अपने फाइल में, जहाँ पे मैंने इस फाइल को सेव कर रखा है टेक्स्ट के नाम से, शायद मैंने यहाँ रखा है। तो देखिए यहाँ ये फाइल पड़ी हुई है। अगर हम लोग डायरेक्टली इसको ओपन करेंगे तो ये कट जाएगा। देखिए ओपन हुआ और ख़त्म हो गया ना, ओपन हुआ कट गया, ओपन हुआ कट गया। तो ये हमारा तरीका होता है। यहाँ से या तो हम इसको एडिट विथ IDLE करते हैं, या तो यहाँ से करेंगे तब खुलेगा पहली। हाँ, हम आशा करते हैं कि आप लोगों को ये प्रोग्राम बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। और आगे की बात मैं आप लोगों को बताऊं तो आप लोगों को पता है एक होता है हमारे पास नोटपैड प्लस, तो हम लोग वहां से भी क्या कर सकते हैं, अपने प्रोग्राम को लिख करके और dot P I P Y से सेव कर लेंगे। जब हम लोग उसको वहाँ पे सेव कर लेंगे तो हम लोग ला करके यहाँ से एग्जीक्यूट करा सकते हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है कि हमारे पाइथन का जो एक्सटेंशन नेम होता है वो डॉट पी वाई होता है। ये आप लोगों को पता होना चाहिए, और नहीं पता है तो जान लीजिए कि डॉट पी वाई क्या होता है, हमारा पाइथन का एक्सटेंशन नेम होता है। अगर हम लोग डॉट पी वाई से सेव करते हैं नोटपैड प्लस में तो क्या होता है, हमारा प्रोग्राम यहाँ पे एग्जीक्यूट करता है। तो ये हमारा बहुत छोटा प्रोग्राम है। आगे भी मैं आप लोगों के बहुत बड़े-बड़े प्रोग्राम्स बताऊंगा, आप लोगों को बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अभी दो तीन प्रोग्राम के वीडियोस मैं आप लोगों को और दूंगा एक दो दिन के अंदर में ही। लाइव क्लासेस हमारी रेगुलर चल रही हैं, रात को 10 बजे, सुबह में 10 बजे, दोनों टाइमिंग हमारी फिक्स है। जो लोग भी इस चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो लोग सब्सक्राइब कर लेंगे और लाइक और शेयर सब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे, क्योंकि आपका भाई लगा हुआ है और रेगुलर आप लोगों को क्लासेस दे रहा है, regular practical videos, live classes भी दे रहा है। तो दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें और लोगों को बताएं कि पूरे यूट्यूब पे कोई अभी तक लाइव क्लासेस नहीं दे रहा था, मात्र unique online guru channel Ratnakar sir के द्वारा लाइव क्लास दी जा रही है। बिल्कुल आप लोग उसको शेयर कर सकते हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो एक बार लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।